हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। बच्चों, आज की जो वीडियो है, आज हम जिसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं वो है प्लांट पार्ट्स। ठीक है, हमने नई जो वीडियो वीडियो सीरीज़ शुरू की है जिसमें हम बेसिक्स पढ़ेंगे प्लांट्स के बारे में, तो उसमें आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्लांट के पार्ट्स के बारे में। ओके, और सबसे पहले सबसे पहले जो हम पार्ट पढ़ेंगे वो है रूट। ओके, तो रूट क्या होता है, ये तो सबसे कॉमन चीज़ है, हमें पता है। रूट क्या होता है? Root is a part of the plant that mostly grows toward the soil and help the plant with absorption of water and mineral. Root क्या है? रूट वो पार्ट है प्लांट का जो मोस्टली कहाँ ग्रो करता है, किसकी तरफ ग्रो करता है, टुवर्ड्स the soil. अब यहाँ पे लिखा है मोस्टली, क्या लिखा है यहाँ पे? Mostly grows. अब आप लोग सोचेंगे कि roots तो हमेशा नीचे को ही ग्रो करती है, बट कुछ प्लांट की roots ऐसी होती हैं जो किसी कंडीशन के अकॉर्डिंग, ठीक है, पर्टिकुलर कंडीशन के अकॉर्डिंग क्या होती हैं, अबव the soil भी ग्रो करती हैं। ओके, जिनका हम बोलते हैं एपोजियोट्रॉपिकल roots. बच्चों समझ में आ रहा है ना आपको कि जो रूट होती है प्लांट की वो क्या होती है, जनरली टूवर्ड्स the soil he grow करती है और किस में हेल्प करती है, वाटर के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करती है। कुछ roots ऐसी भी होती हैं जो अगेंस्ट the soil grow करती है, ठीक है, उनको हम बोलते हैं एपोजियोट्रॉपिकल roots. फिर हम देखेंगे types of roots. Roots के कितने टाइप्स होते हैं। अगर हम ब्रॉड वे में देखें तो दो टाइप की roots होती हैं, एक होती है Tap root और एक होती है Adventitious roots. ओके, जो Tap root होती है वो कैसी होती है, स्टट होती है, ठीक है, अ स्टट टेपरिंग, ठीक है, उसकी जो एंड होती है वो कैसे होती है, टेपरिंग एंड होती है, ठीक है। Main root arising from the radicle and from which arise small lateral branches और स्मॉल लेटरल roots. जो मेन, जो Tap root होती है उसमें क्या हमें देखने को मिलता है, जो ये कैसे होती है, टेपरिंग होती है, ठीक है, इसकी एंड्स क्या होती है, टेपरिंग एंड होती है। और जो ये रूट होती है, Tap root होती है, ये कहाँ से अराइज होती है, जो रूट टिश्यू होता है, जो रूट टिश्यू होता है हमारा वो क्या होता है, रेडिकल होता है। जब सीड जर्मिनेट करता है तो उस पर क्या होता है, जो रूट टिश्यू बनाता है, जो रूट बनाता है उसको हम बोलते हैं रेडिकल, रेडिकल, ठीक है। जो ये Tap root होती है वो कहाँ से अराइज होती है, रेडिकल से अराइज होती है। रेडिकल से ये मेन Tap root अराइज होगी और फिर इसके साइड्स में क्या निकलती हैं इसकी ब्रांचेस, जिसको हम प्राइमरी roots, टर्शरी roots ये बोलते हैं। ओके, अगर हम देखें Adventitious roots में तो ये वो roots होती हैं जो किसी भी पार्ट से ग्रो हो सकती हैं अदर देन रेडिकल, ठीक है। जो रूट टिश्यू होता है उसके अलावा किसी भी पार्ट से क्या हो सकती है, ये ग्रो हो सकती है। Roots that grow from any part of the body other than radicle और फ्रॉम नॉन रूट टिश्यू।
ओके, जो कोई भी पार्ट से ग्रो हो सकती है other than radicle, non root tissue से ग्रो करेगी, उसको हम बोलते हैं Adventitious roots. जो Adventitious roots होती हैं वो क्या होती हैं, वो हमें नॉर्मल कंडीशंस में भी देखने को मिलती है और in response to stress condition. ठीक है, Adventitious roots अगर हमें दिख रही है तो हम उससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो प्लांट है उसने स्ट्रेस कंडीशन को क्या करने के लिए, ओवरकम करने के लिए क्या कर लिए, Adventitious roots का क्या कर लिया है, डेवलपमेंट कर लिया है। ये आपको Tap root का डायग्राम दिख रहा है और ये क्या है हमारा Adventitious roots या फिर फाइब्रस roots. ओके, देखेंगे Modified Tap root. अभी तक हमने पढ़ा Tap root क्या थी, अब हम देखेंगे जो Tap root है वो मॉडिफाई हो गई है। ठीक है, देख सबसे पहले हम देखते हैं Tap root जो मॉडिफाई होती है उसमें हम देखते हैं Fleshy root. Fleshy roots मतलब नाम से पता चल रहा है उसमें क्या है, फ्लैशी है। ठीक है, वो कैसी है, फ्लैशी है। Fleshy roots में हम देखेंगे सबसे पहले conical root. ठीक है, conical root यानी कि उसका शेप कैसा है, कोन की तरह है। That means conical roots are those roots, these roots are thicker at their upper side and tapering at basal end. जो conical root है, आप यहाँ पे देख सकते हैं डायग्राम, ये जो conical root है इसमें क्या होगा, जो अपर, अपर साइड होगा, ऊपर की तरफ ये क्या होंगी, थिकर होंगी और नीचे की तरफ बेसल एंड में ये कैसे होंगी, टेपरिंग होंगी। ठीक है, ये है हमारी conical root. और conical root हमें का अगर हम एग्जांपल देखें तो ये, हम देख सकते हैं कैरेट में। ठीक है, कैरेट में ऊपर से क्या होता है, वो फ्लैशी होता है और टुवर्ड्स एंड नीचे की तरफ को वो कैसा होता है, टेपरिंग बेसल एंड होता है उसका। ठीक है, नेक्स्ट जो हम देखेंगे दूसरा वो होता है फ्यूजीफॉर्म। फ्यूजीफॉर्म में क्या देखने को मिलता है हमें, these roots are thicker in the middle and tapered on both end. ये roots कैसी होती हैं, मिडल में थिकर होंगी और बोथ एंड में क्या होंगी, टेपरिंग होंगी। देखो हमें यहाँ पे बीच में कैसे दिखेगी, वो थोड़ी मोटी दिखेगी, थिक दिखेगी और दोनों एंड्स पे हमें कैसे दिखेगी, वो टेपर्ड दिखेगी, यानी कि पतली दिखेगी। ये हमें कहाँ देखने को मिलता है, रेडिश, मूली के केस में। ठीक है, जो हम रेडिश कॉमन, कॉमनली जो हम यूज करते हैं उसमें हमें ये देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो है हमारा नेपीफॉर्म। नेपीफॉर्म में क्या होता है, these roots become swollen and spherical at upper end and tapered like a thread at their lower end. मतलब क्या हुआ, नेपीफॉर्म roots वो roots होती हैं जो क्या होंगी, स्वेलन हो जाएँगी, स्वेलन हो जाएगी और स्फेरिकल शेप की हमें दिखेगी। कहाँ पे, एट देयर अपर एंड. ठीक है, ऊपर की तरफ हमें कैसे दिखेगी, कैसे दिख रही है ये, ऊपर की तरफ हमें स्फेरिकल दिख रही है और स्वेलन दिख रही है। ठीक है, और नीचे की तरफ हमें कैसे दिख रही है, tapered, tapered like a thread, हमें पतला सा धागा जैसा बिल्कुल उसकी तरह हमें देखने को मिलेगी। हमें कहाँ देखने को मिलती है, बीट रूट। बीट रूट अगर हम देखें तो बीज का पोर्शन क्या होता है उसका, स्वेलन होता है, स्फेरिकल होता है और नीचे जो बेसल एंड होता है वो कैसा होता है, tapered like a thread. Okay, जो नेक्स्ट हम देखते हैं वो होता है tuberous. Tuberous roots are such roots that do not have regular shape and get swollen and fleshy at any portion of the root. Tuberous roots वो होती हैं जिनका कोई शेप नहीं होता है रेगुलर, वो स्वेलन और फ्लैशी कभी भी कहीं पे भी हो जाएंगी, ठीक है, कोई भी पार्ट पे वो क्या हो जाएंगी, स्वेलन और फ्लैशी हो जाएंगी। देखो कहीं भी ये क्या हो जा रही है, स्वेलन हो जा रही है, फ्लैशी हो जा रही है, और कहीं पे भी ये क्या हो जा रही है, टेपर्ड हो जा रही है। ये हमें कहाँ देखने को मिलती है, स्वीट पोटैटो के केस में हमें ये वाली रूट देखने को मिलती है। ओके, देखो जो सेकंड हमारी, अ, Modified Tap root है वो है Nodulated root. Nodulated root हमें किस केस में देखने को मिलती है, जहाँ पे, अ, ज-, जनरली हमें लेग्यूमिनस फैमिली के जो प्लांट्स होते हैं, यानी कि जो दालें जिनमें आती है जनरली, उस फैमिली में हमें Nodulated root देखने को मिलती है। Nodulated roots में क्या होता है, जो रूट होती है उसमें नोड्यूल्स बन जाते हैं, यानी कि एक गांठ टाइप की हमें दिख, देखने को मिलती है, नोड्यूल लाइक स्ट्रक्चर जो हमें देखने को मिलते हैं वो, वो इसलिए बनते हैं। देखो nodules are formed on branches of roots, हमें क्या दिखेंगे, roots की ब्रांचेस पे क्या दिखेंगे, नोड्यूल्स दिखेंगे। और वो नोड्यूल्स किन के द्वारा बनाए जाते हैं, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। जो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है जैसे कि राइजोबियम, उनके द्वारा वो क्या बनाए जाते हैं, नोड्यूल्स बनाए जाते हैं, जो क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। और ये जनरली हमें Nodulated root कहाँ देखने को मिलती है, लेग्यूमिनेसी फैमिली, जो भी दाल वाली फैमिली होती है उनमें हमें क्या देखने को मिलती है, Nodulated roots. समझ में आ गया, ये नोड्यूल्स हैं और इनके अंदर कौन से बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया यहाँ पे क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। देखो बच्चों, अब हम पढ़ते हैं Modified adventitious roots के बारे में। जो हमारी roots हैं, adventitious roots जो हैं वो मॉडिफाई हो गई हैं, ठीक है। मॉडिफाइड फॉर्म में अगर हम उनको देखें तो उसमें सबसे पहले हम पढ़ते हैं Fleshy roots के बारे में। ओके, किसके बारे में पढ़ते हैं हम सबसे पहले, Fleshy roots के बारे में। Fleshy roots में सबसे पहले आते हैं annulated root. ओके, annulated का मतलब होता है यहाँ पे क्या होगी, roots क्या होगी, एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनाएगी, ठीक है। Roots having series of ring like swellings, उसको हम बोलते हैं annulated roots. देखो यहाँ पे दिख रही है आपको annulated root. यहाँ पे क्या है, roots ने कैसा बना लिया, एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बना लिया। ये हमें किस में, किसके केस में देखने को मिलता है, सिफेलिस के केस में हमें ये रूट देखने को मिलती है। नेक्स्ट जो है फैसिकुलेटेड। फैसिकुलेटेड में हमें क्या देखने को मिलेगा, roots अराइज इन बंच और cluster from lower node of the stem and become fleshy. Roots कहाँ से अराइज होंगी, ये कैसे roots हैं, roots हैं Adventitious roots हैं, यानी कि ये रेडिकल से अराइज नहीं होंगी। तो यहाँ पे इसलिए लिखा है कि that these roots arise from lower node of the stem.
उस नॉन रूट टिश्यू से अराइज होंगी, ठीक है। ये Adventitious roots का ही फॉर्म है फैसिकुलेटेड, तो ये नॉन रूट टिश्यू से अराइज होंगी, यानी कि स्टेम से अराइज हो रही हैं। और ये क्या हो रही, क्या बना रही है, क्लस्टर बना रही है, फ्लैशी क्लस्टर बना रही है, ठीक है। ये roots कैसे हैं, fasciculated roots हैं। इसका एग्जाम्पल हो गया डहलिया और एस्पेरेगस, ठीक है। जो थर्ड, uh, मॉडिफाइड, uh, रूट है, Adventitious roots है, वो है मोनिलीफॉर्म। Moniliform roots में हमें देखने को मिलता है when root swell up like a bead at different places after a regular interval. हमें देखने को मिलेगा मोनिलीफॉर्म में जो roots होती हैं वो बीड की तरह हमें स्वेलिंग उसमें दिखेगी एट रेगुलर इंटरवल पे। रेगुलर इंटरवल पे हमें roots में कैसे दिख रही है स्वेलिंग्स, बीड लाइक स्वेलिंग, ठीक है। तो उसे हम बोलते हैं मोनिलीफॉर्म। और ये हमें किसमें देखने को मिलती है, मोमोर्डिका में और विटिस में हमें ये मोनिलीफॉर्म लीफ देख, roots देखने को मिलती है। नेक्स्ट है नोड्यूलोज। नोड्यूलोज हमने, ए, आगे Tap root में भी पढ़ा था कि यहाँ पे क्या डेवलप हो जाते हैं, नोड्यूल्स डेवलप होते हैं, ठीक है। ये हमें किस के केस में देखने को मिलते हैं, जिंजर। नोड्यूलोज वहाँ पे भी सेम है, यहाँ भी वही सेम है, नोड्यूल्स होते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है, बैक्टीरिया, जो राइजोबियम बैक्टीरिया है वो प्रेजेंट नहीं होता है, बट यहाँ पे क्या होता है, रूट क्या होती है, स्वेल अप हो जाती है, नोड्यूल लाइक स्ट्रक्चर बनाती है। उसको हम बोल, वो हमें किसके केस में देखने को मिलता है, जिंजर के केस में। और डिफरेंस नोड्यूलोज ये है कि ये Adventitious roots है, ठीक है, ये नॉन, अ, रूट वाले टिश्यू से डेवलप होती है। Tuberous roots, tuberous roots when food is stored in these roots they they become swollen and form a bunch. इनके में क्या होता है, फूड स्टोर हो जाता है और ये कैसे बन जाती है, एक बंच जैसा बन जाता है, उनको हम बोलते हैं tuberous roots. ये है पोटैटो, ठीक है, इसका एग्जाम्पल क्या हो गया हमारा, पोटैटो। पोटैटो क्या है, रूट थोड़ी है, ट्रू रूट नहीं है, वो कहाँ से अराइज हुआ है, स्टेम से अराइज हुआ है वो स्ट्रक्चर, ठीक है। और वो कैसा स्ट्रक्चर बना लेता है, एक ट्यूब, ट्यूबरस स्ट्रक्चर बनाता है। फूड क्या होता है उसमें स्टोर होता है, तो उसका एग्जाम्पल क्या हो गया हमारा tuberous roots का, पोटैटो। ओके, देखो बच्चों, नेक्स्ट जो Adventitious, Modified adventitious roots का जो, अ, एग्जाम्पल है, इसको हम मॉडिफाइड नहीं बोलेंगे, ये Adventitious roots ही है, क्योंकि Adventitious roots, अ, डिफरेंट स्ट्रेस के टाइम पे और स्ट्रेस टॉलरेंस के लिए भी, अ, डेवलप होती है ना। तो सबसे पहले उसमें है Climbing roots, ठीक है। Climbing roots कहाँ कैसे होती है, these roots arise from nodes and help the plant in climbing. ये कहाँ से अराइज होती है, जो स्टेम में नोड्स प्रेजेंट होती है वहाँ से अराइज होती है और प्लांट को किसमें हेल्प करेगी, क्लाइंबिंग में हेल्प करेगी। ये है क्या है हमारी Climbing roots. देखो यहाँ पे हमें क्या दिख रहे हैं, roots दिख रही हैं, ये roots नजर आ रही है यहाँ पे हमें, ठीक है। ये क्या है, Climbing roots हैं। किसके केस में हमें ये देखी जाती है, पाइपर बेटल और मनी प्लांट, जो हमारे घर में कॉमनली हम लगाते हैं मनी प्लांट, उसके केस में हमें क्या दिखती है, Climbing roots देखने को मिलती है।
जो नेक्स्ट है वो है epiphytic roots. Epiphytic roots, epiphytes क्या होता है, मैंने अपनी सबसे पहली वीडियो में ये आपको बताया। इस सीरीज की जो सबसे पहली वीडियो है प्लांट्स की आइडेंटिफिकेशन की और प्लांट्स के बेसिक की जो सबसे पहली वीडियो है उसमें मैंने आपको बताया है इपीफिटिक क्या होता है। तो इपीफिटिक roots जो होती है वो हमें कहाँ दिखने देख, किन प्लांट्स में देखने को मिलती है, जो इपीफाइट्स प्लांट होते हैं, ठीक है, वहाँ हमें देखने को मिलती है epiphytic root. ठीक है, इपीफाइट्स अगर आपको नहीं पता है तो आप वो वाली वीडियो देखें, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा इपीफाइट्स क्या होते हैं। तो इपीफाइट्स में हमें ये एरियल रूट देखने को मिलती है जिसमें जो क्या करती है, प्लांट से मॉइस्चर एब्जॉर्ब नहीं करती है। ठीक है, ये क्या करती है, roots एटमॉस्फेयर से क्या करती है, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेगी और वहां पे फिर अपना फंक्शन परफॉर्म करेगी। ठीक है, मॉइस्चर कहाँ से एब्जॉर्ब करेगी, एटमॉस्फेयर से। और इस roots में इपीफाइटिक, इपीफाइट्स की roots में एक स्पेशल टिश्यू प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं वेलामेन टिश्यू। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वेलामेन टिश्यू कहाँ पे प्रेजेंट होता है। ठीक है, वेलामेन टिश्यू इपीफाइट्स की roots में प्रेजेंट होता है। ठीक है, इपीफिटिक प्लांट की रूट में प्रेजेंट होता है, जो रूट को किस में हेल्प करता है, मॉइस्चर को एटमॉस्फेयर से एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट जो हम रूट देखेंगे वो है foliar root और Epiphyllous roots. foliar और इपीफिलस मतलब इपीफिलस का मतलब क्या हो गया और foliar मतलब लीफ। लीफ के ऊपर से क्या डेवलप हो रही है, roots डेवलप हो रही है। When roots arise from the leaf they are called as foliar roots. ठीक है, they are called as foliar roots. जब रूट कहाँ से अराइज होंगी, लीफ से अराइज होंगी, तो उसे हम बोलते हैं foliar roots. ये हमें कहाँ देखने को मिलता है, ब्रायोफिलम के केस में। कॉमनली हम घरों पे लगाते हैं ब्रायोफिलम, उसमें हमें देखने को मिलता है कि लीफ से ही नई नई लीव्स निकल रही हैं और वहां पे हल्की हल्की roots भी होती हैं, तो उसे हम बोलेंगे foliar roots. ये क्या है हमारा ब्रायोफिलम की लीफ है और ब्रायोफिलम की लीफ में हमें देखने को मिलता है कि वहां से नई लीफ निकल रही है और यहाँ पे हम देखेंगे उसके बेस में तो यहाँ पे क्या होती है, roots डेवलप हो रही होती है, तो उसे हम बोलते हैं foliar और Epiphyllous roots. ठीक है, और हमें इपी epiphytic root कहाँ देखने को मिलती है, ऑर्किड के केस में। ऑर्किड हमने लगाते हैं अपने घरों पे, ऑर्नामेंटल प्लांट है ऑर्किड। ऑर्किड को जो हम लगाते हैं किसी प्लांट के ऊपर, किसी वुड के ऊपर, तो हमें देखने को मिलता है ऊपर तो हमें लीव्स दिखती है और नीचे हमें क्या दिखता है, ग्रीन ग्रीन हल्का हल्का ब्राउनिश कलर की roots दिखती है और उस roots में क्या प्रेजेंट होता है, वेलामेन टिश्यू। अंदर क्या प्रेजेंट होगा, वेलामेन टिश्यू। ठीक है, I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आप इससे रिलेटेड कोई और टॉपिक पे, किसी भी टॉपिक पे अगर आप ये वीडियो चाहते हैं तो नीचे मुझे कमेंट कीजिए। Till then bye bye, take care.